प्रिय विद्यार्थियों, बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस क्लास के माध्यम से हिंदी साहित्य बीए द्वितीय वर्ष के प्रथम प्रश्न पत्र में रीति काव्य के अंतर्गत संकलित कवियों में आचार्य केशव की रामचंद्रिका के एक पद का अध्ययन करेंगे। यह छंद परीक्षा उपयोगी भी है तथा बहुत बार परीक्षाओं में व्याख्या के दृष्टिकोण से पूछा जाता है। पद इस प्रकार है कि सब जात फटी, दुख की दुपटी, कपटी न रहे जहां एक घटी, निघटी रुचि मीच घटी हूँ घटी, जग जीव यतिन की छूटी तटी, अघ ओघ की बेरी कटी बिकटी, निकटी प्रकटी गुरु ज्ञान गटी, चहु औरन नाचती मुक्ति नटी, गुण धूर जटी वन पंचवटी। प्रस्तुत व्याख्या रामचंद्रिका से पंचवटी वन वर्णन के अंतर्गत उद्धत है। यह अवतरण आचार्य केशव की रामचंद्रिका का महत्वपूर्ण छंद है, जो कि पंचवटी वर्णन खंड से लिया गया है। प्रस्तुत अंश में शेषनाग के अवतार प्रभु राम के अनुज लक्ष्मण द्वारा पंचवटी की अनुपम प्राकृतिक सुषमा का मनोहारी वर्णन किया गया है। अब हम इसकी व्याख्या करते हैं कि जब राम, लक्ष्मण और जानकी वन गमन के दौरान पंचवटी पर कुछ समय के लिए रुके तो वहाँ का प्राकृतिक सौंदर्य इतना मनभावन था कि तीनों वनवासियों की संपूर्ण थकान, संपूर्ण क्लेश, कष्ट क्षण भर में ही दूर हो गए। लक्ष्मण वहाँ की प्राकृतिक सुषमा की तुलना भगवान शंकर से करते हैं। वे कहते हैं कि जिस प्रकार भगवान शंकर के दर्शन पाकर मनुष्य के सारे दुख तत्काल दूर हो जाते हैं, उसी प्रकार पंचवटी में आते ही यहाँ के प्राकृतिक सौंदर्य को देखकर ऐसा लगता है जैसे संपूर्ण दुखों की चादर फट गई हो, अर्थात सभी प्रकार के कष्ट समाप्त हो गए हैं। यहाँ पर आते ही प्राणी का मन पूरी तरह शुद्ध, पवित्र और निर्मल हो जाता है।
और उसके मन में व्याप्त संपूर्ण सांस्कार, सांसारिक विकारों का शमन हो जाता है, अर्थात विषय वासनाएँ शांत हो जाती हैं। उसके मन का छल कपट द्वंद्व निकल जाता है। ऐसा लगता है कि मानो कपटी व्यक्ति तो एक पल के लिए भी यहाँ पर नहीं टिक सकता। भगवान शंकर के दर्शन पाने के पश्चात जैसे मनुष्य मोक्ष की कामना छोड़ देता है तथा वह ब्रह्म का साक्षात्कार करने के लिए समाधिस्थ होने की इच्छा भी नहीं करता, उसी प्रकार पंचवटी के पावन परिवेश में आकर मानव जीने की तमन्ना रखने लगता है और वह मृत्यु से भयभीत होने लगता है। यहाँ तक कि तपस्वियों अथवा यतियों की समाधि अवस्था भी छूट जाती है। यह दृश्य, यह पंचवटी इतनी उदात्त है, इतनी मनोरम है कि इसके प्राकृतिक सौंदर्य को देखकर मानव की सभी भौतिक एवं आध्यात्मिक कामनाएँ तृप्त हुई जान पड़ती हैं और उसके मन में असीम शांति प्राप्त होने लगती है। लक्ष्मण जी कहते हैं कि जैसे ही व्यक्ति पंचवटी में आता है, वैसे ही मानव के पापों की बेड़ियाँ कट जाती हैं और शीघ्र ही भारी ज्ञान की गठरी उसे प्राप्त हो जाती है। अर्थात पंचवटी में आने पर व्यक्ति पाप बंधनों से मुक्त हो जाता है तथा वह ज्ञान चेतना की ओर आकृष्ट होकर महाज्ञानी बन जाता है। इस प्राकृतिक सौंदर्य में मुक्ति की बलवती इच्छा नटी के समान, जिस प्रकार नटी चारों ओर नृत्य करती है, वैसे ही इस प्राकृतिक सौंदर्य में मुक्ति की बलवती इच्छा नटी के समान नृत्य करने लग जाती है और यहाँ का वातावरण सभी प्रकार की सांस्कृतिक चिंता एवं तृष्णा से मुक्ति दिलाने वाला है। इस प्रकार पंचवटी में स्वयं भगवान शंकर के सभी गुण विद्यमान हैं। यह वन निश्चय ही तपोभूमि है, निश्चय ही पवित्र है और निश्चय ही महादेव नाथ के समान है। शिव दर्शनोपरांत जिस प्रकार पाप शमित हो जाते हैं, ठीक उसी प्रकार की अनुभूति इस पंचवटी में आकर भी होने लगती है। तो प्रस्तुत पद बहुत ही कलात्मक ढंग से पंचवटी के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन कर रहा है। केशव ने इसमें एक तरफ तो अपनी विद्वता और कला का परिचय दिया है तथा दूसरी तरफ अपनी भावुकता का भी परिचय देने में वे नहीं चूके हैं।
अगर हम कठिन शब्दों की बात करें तो इसमें जो कठिन शब्द हैं, सब जाति मतलब पूरी तरह से, दुपटी मतलब दुपट्टा या चादर, घटी मतलब घड़ी अर्थात पल भर, निघटी निश्चय ही, जति अर्थात तपस्वी, गटी अर्थात गठरी, बेरी मतलब बेड़ियाँ, मीच तात्पर्य है मृत्यु, तटी मतलब समाधि अवस्था, अघ ओघ मतलब पाप की राशि, नटी नर्तकी और धूर्जटी अर्थात स्वयं महादेव। तो यह पद आचार्य केशव की काव्य कला का उत्कर्ष है। अगर हम इसमें कलात्मकता की बात करें तो प्रस्तुत छंद में अनुप्रास और यमक अलंकार का प्रयोग विशेषतः किया गया है। प्राकृतिक सौंदर्य के वर्णन में हालांकि इस अंश में एक दोष भी दिखाई देता है, क्योंकि जहाँ भी सौंदर्य का वर्णन हो, चाहे वो प्राकृतिक सौंदर्य हो चाहे वो स्त्री सौंदर्य हो, वहाँ पर कोमल पदों का या कोमल वर्णों का प्रयोग किया जाता है। लेकिन यहाँ पर ट वर्ग का अधिकतम प्रयोग इसमें एक प्रतिकूल वर्णता दोष उत्पन्न करता है। अवतरण में दुर्मिल सवैया छंद का प्रयोग हुआ है। इस छंद के प्रत्येक चरण में आठ सगण होते हैं और बारहवें वर्ण पर यति होती है। तो इस प्रकार यह पद व्याख्या के दृष्टिकोण से विद्यार्थियों के लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। धन्यवाद।